हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इस वीडियो में हम बात करेंगे Reliance Entertainment की दो बड़ी, एक्चुअली बहुत बड़ी फिल्मों के बारे में, sooryavanshi और 83। Sooryavanshi डायरेक्टेड बाय रोहित शेट्टी और कबीर खान की 83 के बारे में। लेकिन सबसे पहले आपको याद दिलाना जरूरी है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल komal nahta official को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के बाद जरूर कीजिएगा। दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि sooryavanshi और 83 Reliance Entertainment की दो फिल्में जो लॉकडाउन के पहले से तैयार है, इस साल नहीं रिलीज होगी। दोनों 2021 में रिलीज होगी। शुरू से बात करते हैं sooryavanshi. Reliance Entertainment, Akshay Kumar, रोहित शेट्टी और करण जौहर की sooryavanshi, उसकी रिलीज तय हुई थी 24 मार्च 2020 को। 24 मार्च ट्यूसडे था और ये मिड वीक रिलीज होने वाली थी। बड़े एक्सपेक्टेशंस के साथ आ रही थी क्योंकि उसका ट्रेलर लोगों को बेहद पसंद आया था। लेकिन फिर लॉकडाउन हो गया, सिनेमाज बंद हो गए और इसलिए बाकी फिल्मों की तरह इस फिल्म को भी postpone करना पड़ा। फिर थर्टीएथ जून को मल्टीप्लेक्सेस ने, आइनॉक्स, पीवीआर, इन चेन्स ने अनाउंस किया कि दिवाली 2020 पर sooryavanshi आएगी और 83 क्रिसमस 2020 में आएगी। यहां पर मैं आपको बता दूं कि लॉकडाउन से पहले 83 की रिलीज डेट तय जो हुई थी वो थी टेंथ अप्रैल 2020। तो एक 24 मार्च 2020, दूसरी टेंथ अप्रैल 2020। अब थर्टीएथ जून को मल्टीप्लेक्सेस ने अनाउंस किया कि sooryavanshi दिवाली 2020 में आएगी और इस साल के क्रिसमस में, यानी इस साल के आखिरी सप्ताह में 83 रिलीज होगी। प्लीज नोट, Reliance Entertainment ने यह ऐलान नहीं किया था, लेकिन क्योंकि Reliance Entertainment ने ना इसको डिनाई की न्यूज को और ना ही हामी दी, इसलिए it was assumed that Reliance Entertainment भी एग्री करते हैं इस न्यूज के साथ। तो नेशनल मल्टीप्लेक्स चेन्स ने यह ऐलान क्यों किया? क्योंकि उस समय, उसके कुछ समय पहले ही, कुछ दिनों पहले ही डिज्नी प्लस हॉटस्टार ने अपनी स्लेट अनाउंस की थी। तो जब ओटीटी प्रीमियर्स बहुत कॉमन हो गए तो मल्टीप्लेक्स चेन्स ने सोचा अगर हम राइट सिग्नल्स नहीं देते हैं पब्लिक को तो ऐसा लगेगा कि सारे लोग हमें छोड़कर, सिनेमा प्लेटफॉर्म को छोड़कर ओटीटी की तरफ दौड़ रहे हैं, जो कि इन अ वे सही था। लेकिन क्योंकि रोहित शेट्टी और कबीर खान की फिल्में, Reliance Entertainment की ये दो बड़ी फिल्में सिनेमा घर में ही रिलीज होने वाली थी, इसलिए उनको था कि हमें यह बताना जरूरी है दुनिया को कि हमारे साथ भी कुछ प्रोड्यूसर्स हैं जो हमारे साथ खड़े हैं, जो सॉलिडारिटी बता रहे हैं। खैर, उसी समय 30 जून को हमने हमारी वेबसाइट film information dot com पर यह कहा था कि इस अनाउंसमेंट के कोई मायने नहीं है कि दिवाली पर एक फिल्म आएगी और दूसरी फिल्म क्रिसमस पर आएगी, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उस समय तक यह भी नहीं तय था कि सिनेमाज आखिर कब रीओपन होंगे। और जब यह नहीं पता कि सिनेमाज कब रीओपन होंगे तो जाहिर सी बात है यह भी नहीं पता था कि लोग भारी संख्या में सिनेमा घर तक आना कब शुरू करेंगे।
और यही हुआ, सिनेमाज नहीं खुले, बंद रहे, बंद रहे, बंद रहे और इसलिए Reliance Entertainment ने ये बहुत बाद में जाके ऐलान किया कि उनकी फिल्म sooryavanshi इस साल नहीं रिलीज होगी। लेकिन साथ में यह भी कहा कि 83 डेफिनेटली क्रिसमस पर आएगी। लेकिन अब क्योंकि सिनेमाज को खोलते खोलते इतनी देरी हो गई, 15 अक्टूबर को सेंटर ने परमिशन दिया था कि सिनेमाज खुल सकते हैं, लेकिन साथ में यह कहा था कि अलग-अलग प्रांतों को, उनके गवर्नमेंट्स को यह तय करना है कि उनके प्रांत में सिनेमाज रिलीज हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, कंटेनमेंट जोन्स में शायद ना हो। So everything was left to the state governments. ऐसे में कई प्रांतों में 15 अक्टूबर से सिनेमाज खुल गए। महाराष्ट्र में हाल ही में सिनेमाज खुले हैं, 4 नवंबर से सिनेमाज खुले, लेकिन अभी भी पब्लिक सिनेमा घर तक बहुत कम नंबर्स में आ रही है और इसके कई कारण हैं। लोगों को अभी भी डर है कि वायरस का अटैक नहीं हो जाए, लोगों के पास स्पेंडिंग पावर कम है एंड प्लेइंग प्रोग्राम्स नहीं है। इस वजह से भी लोग ये सोचते हैं कि पुरानी फिल्म क्यों देखें, पुरानी फिल्मों का वैसे भी बिजनेस ठप था। लोग पुरानी फिल्में देखने के लिए सिनेमा घर अब बहुत कम आते थे प्री लॉकडाउन डेज में, तो अब लॉकडाउन डेज में रिस्क लेकर पुरानी फिल्म क्यों देखने आएंगे? ये भी एक बहुत बड़ा कारण है लोगों की भीड़ सिनेमा घर में नहीं दिखने का। और प्लस कुछ प्रांतों में अभी भी सिनेमाज बंद है। इन सब कारणों से Reliance Entertainment ने ये डिसीजन लिया है कि उनकी फिल्म 83 भी 2020 में रिलीज नहीं होगी। क्रिसमस की डेट उन्होंने खाली कर दी है। They have made it clear कि उनकी फिल्म अब 83 2021 में रिलीज होगी, यानी sooryavanshi और 83 दोनों agle saal release होगी। If all goes well, mind you, if all goes well, तो Reliance Entertainment सोच रहा है कि sooryavanshi और 83 दोनों 2021 यानी agle saal के फर्स्ट क्वार्टर में आएंगी, जनवरी, फरवरी, मार्च। और अगर सेम्बलेंस ऑफ नॉर्मलसी देखने को मिली तो शायद एक फिल्म, इनमें से एक फिल्म रिपब्लिक डे वाले वीक में आएगी, क्योंकि रिपब्लिक डे वाला वीक भी बहुत बहुत बाउंटीफुल होता है बॉक्स ऑफिस के लिए। इसका यह मतलब है कि sooryavanshi और 83 दोनों का पोस्टपोनमेंट लगभग एक साल का हुआ, ऑलमोस्ट 9-10 मंथ्स, शायद उससे ज्यादा। इमेजिन लॉकडाउन ने क्या हैवक प्ले किया है Reliance Entertainment की फिल्मों के साथ। एंड माइंड you, ये दो फिल्में अभी तक अगर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर, स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स पर प्रीमियर नहीं हुई है तो कई कारणों से नहीं हुई है, लेकिन सबसे बड़ा कारण यह है कि इन दो फिल्मों के बजट्स इतने इतने बड़े बजट्स हैं कि कोई भी ओटीटी प्लेटफॉर्म इतनी प्राइस नहीं देने को तैयार है कि Reliance Entertainment और बाकी जो अन्य प्रोड्यूसर्स हैं उनका कॉस्ट भी रिकवर हो जाए एंड शायद थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी निकल जाए। इस वजह से मजबूरी में Reliance Entertainment is holding the two films back and announcing that they will now release in 2021। एक और बात, ये दोनों फिल्में बड़े पर्दे के लिए बनी हैं। वैसे तो सारी फिल्में बड़े पर्दे के लिए बनती हैं, लेकिन खासकर ये दो फिल्में they are बिग स्क्रीन एंटरटेनमेंट। इस वजह से भी Reliance Entertainment, Akshay Kumar, Rohit Shetty, Karan Johar in the case of Sooryavanshi and Reliance Entertainment, Kabir Khan, Deepika Padukone, Vishnuvardhan Induri and Sajid Nadiadwala in the case of 83, they've decided कि ये film Sooryavanshi and 83 respectively cinema घर के लिए बनी है और सिनेमा घर में ही आनी चाहिए। तो अब क्रिसमस पर कौन सी फिल्म आएगी? अव्वल तो क्रिसमस तक लोग कितनी संख्या में सिनेमा घर में आते हैं उस पर डिपेंडेंट है कि कोई फिल्म आएगी या नहीं आएगी। लेकिन अगर क्रिसमस तक धीरे-धीरे लोग आना शुरू करते हैं, सिनेमा घर में आना शुरू करते हैं, तो हमारे सोर्सेज के मुताबिक क्रिसमस पर, क्रिसमस वाले सप्ताह में यशराज फिल्म्स की यानी आदित्य चोपड़ा की बंटी और बबली 2 रिलीज हो सकती है। अब आप कहेंगे sooryavanshi नहीं, 83 नहीं, तो बंटी और बबली 2 क्यों? इसका भी एक्सप्लेनेशन हम देते हैं। छोटी और मीडियम बजट की फिल्में, they are very different from big budget films. बड़े बजट की फिल्में, खासकर वो फिल्में जिनके बजट्स 175, 200, सवा दो सौ Crore हैं, उनकी रिकवरी थिएट्रिकल से बहुत भारी होती है। सैटेलाइट और डिजिटल से भी उन्हें बहुत बड़ी प्राइस मिलती है, लेकिन इतनी प्राइस नहीं मिलती है कि उनकी टोटल कॉस्ट रिकवर हो जाए। लेकिन छोटी और मीडियम बजट की फिल्में, खासकर अगर उन फिल्मों के प्रोड्यूसर्स यशराज फिल्म्स या धर्मा प्रोडक्शंस जैसे बहुत बड़े बैनर्स हो, तो उनकी कभी-कभी cost, complete cost, entire cost satellite rights और डिजिटल राइट्स बेच के निकल जाती है। Yes, theatrical revenues are fully profit for such films. और इस वजह से अगर बंटी और बबली 2 आती है, हो सकता है क्रिसमस पर अगर बहुत भारी संख्या में लोग नहीं आए, एटलीस्ट बंटी और बबली 2 का लॉस नहीं होगा if the producers have recovered the entire cost from digital rights and satellite rights and of course music rights. यही कारण है कि छोटे और मीडियम बजट वाली फिल्मों के प्रोड्यूसर्स अभी भी सोच रहे हैं in terms of releasing their film, जबकि बड़े producers, producers of films like Sooryavanshi और 83 अभी भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें अपनी फिल्म कब रिलीज करनी चाहिए। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो जहां पर हमने sooryavanshi, akshay kumar ki sooryavanshi, कटरीना कैफ की sooryavanshi, रोहित शेट्टी की sooryavanshi और 83 ranveer singh, दीपिका पादुकोण और कबीर खान की 83 के बारे में बातें की, कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाकर अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा। एंड जैसा मैं हमेशा इन दिनों कहता हूं, stay safe, stay relevant and of course stay tuned.